हेलो फ्रेंड्स वेरी वेरी गुड मॉर्णिंग आप सभी लोगों को दोस्तों आज जो है कोई भी बिजनेस प्लैन के ऊपर नहीं बात करेंगे मेरा एक साथ ही है जो कि वेस्ट वेंगॉल से ही विलोंग करते आज के डेट पर बहुत से प्रॉब्लेम में है वो तो मैं आप सभी से हाथ जोर के रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितना भी हो सके आप उनको हिल्प कीजिए दो मिनिट के बाद ही जो है आप मैं उनका वीडियो आपको दिखा दूंगा तो हो सके तो जो है आप 10 रुपया 20 रुपया या जो भी है 1500 जितना भी है एक सोसल कॉस के लेकिन हो सकता है जिन्दिगी है तो अगर यह क्राउट फंडिंग के माध्धम से जो है उनको थोरा बहुत भी हिल्फ हो जाए तो काफी अच्छी चीज है ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिए उनका जो है कार्ड में अभी कार्ड जो है वीडियो में डिस्प्ले कर आप डिजे ताकि आप ना कर पाऊ लेकिन आपका जो है इस विडियो देखके कोई साथी आपसी जो है उनको मदद कर देए तो इतना जो है आप चोटे भाई बड़े भाई के हिसाब से मैं आप सभी को जो है रिक्वेस्ट करता हूँ जितना वी उनको ज्यादा फंड की जरूरत नहीं है देर से दो लाक फंड की जरूरत है तो हम लोग भी छोटा छोटा एक कंट्रिबूशन अगर करता है पचास उरुपया सौरुपया दोस्तों पास मेरा नमस्कार मैं रमेश कुमार प्रजापती पच्ची मंगाल से दोस्तों मैंने इसके पहले भी ग्रूपों में मेसेज डाला है पर उस मेसेज का खासा रिस्पॉंस नहीं आ रहा है भाईयों मैं आज सभी लोगों से हाथ जोड़ करकर प्राथना करना चाहता हूं कि किर्पया आप मेरी इस गोहार को सुनें मैं दोस्तों मैं आपसे अपनी भांजी की साधी के लिए मदद मांग रहा हूं हमारे फ्यूचर मेकर के क्रांतिकारी भाई सभी लोगों को सभी लोगों से यह प्राथना करना चाहता हूं कि आप लोग अगर मुझे सहयोग करेंगे तो मैं मेरी भांजी की साधी को सफल करने में काम्याब होंगा दोस्तों इस वक्त मेरी हालत बहुत खराग है और मैं यह भी जानता हूं कि मेरे साथ साथ मेरी फ्यूचर मेकर के बहुत सारी भाईयों की मुझसे भी बोरी परिस्थिती है भाईयों मैं आपसे अनुरोद करना चाहता हूं कि मेरी भांजी की साधी के लिए आप सब लोग अपनी तरब से कुछ भी योगदान दें 10 रुपए 50 रुपए 100 रुपए आप से जो भी बन पड़ता है भाईयों फ्लीज मेरी मदद करें मैं अपनी भांजी को साधी को ले करके बहुत ही परिसान हूं कल साथ तारीक था साथ तारीक मेरी भांजी की तिलक हो गई जैसे तैसे करके दोस्तो मैंने तिलक का तो जैसे तैसे करके तिलक हो गया पर फिव्चर मेकर के सभी भाईयों से मैं प्राथना करना चाहता हूं हाथ जोड़कर करना चाहता हूं कि किर्पया आप लोग इस मेरी गुहार को समझें मेरी इस अफील को समझें और मेरी भांजी को अपनी भांजी सम्झें और PLEASE मेरी मदद करें, आप से जो भी बन पड़ता है, 10 प्रूपे, 50 प्रूपे, 100 फ्रूपे, जो भी बन पड़ता है, किशे मेरी मदद करें, और 6-7 दिन रह गए हैं साधी के और हमारे हाथ में एक पैसा भी नहीं है कुछ भाईयों ने हमारी मदद की भी है मैंने फ्यूचर में करके बहुत सारी लीडरों से बात भी की है उन्होंने भी मदद का आश्वासन दिया है भाईयों मैं क्या कहूं कैसे कहूं आप लोगों से मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है इसलिए मैं बार-बार वीडियो बना करके और बार-बार आप लोगों के पास मेसेज दे रहा हूं मैं बार-बार आप लोगों से अनुरोद कर रहा हूं भाईयों गुरूपों में देखिए मैं प्रतेक दिन एक बार करके मेसेज देता हूँ भाईयों हम लोग 60 लाख लोग के परिवार हैं अगर सभी भाईयों ने एक एक रुपय की भी मदद की ना तो 60 लाख रुपय होंगे पर भाईयों मुझे उतना नहीं चाहिए मुझे बस आपसे इतनी मदद चाहिए कि मैं अपनी भाजी की साधी कर सकूँ आप मुझे 10 रुपय, 20 रुपय, 50 रुपय जो भी आपसे बन पड़े आप दीजिए पर दीजिए मेरी मदद कीजिए मैं इस वक्त बहुत परिसानी में हूँ बहुत परिसान हूँ आप मेरी इस परिसानी को समझिए और हमारे पास दूसरा और कोई रास्ता नहीं है इसलिए मैं बार बार वीडियो बना करके और ग्रूपों में डाल रहा हूँ ताकि लोग हमारी आवाज, मेरी आवाज को सुने मैंने बहुत लोगों से कॉल करके बात भी किया है फोन पर बहुत लोगों ने मेरी मदद की भी है पर बार बार मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि किर्पिया मेरी इस आवाज को सुने है और मेरी ब्यथा को समझे है भगवान न करे कल को आपका भी अगर इस तरीके से समय आए आज आप अगर हमारी मदद करते हैं तो भगवान उस दिन आपकी भी मदद करेंगे आपके लिए भी कुछ ने कुछ रास्ता जरूर निकलेगा भाईयों साथ आख दिन रह गये हैं चे या साथ दिन और रह गये हैं और इन छे साथ दिनों में मुझे कम से कम इतने पैसे कठे कर लेने हैं कि मैं अपनी भाजी की साधी कर सकूँ और मैं क्या कहूं भाईयों प्लीज मेरी इस व्यथा को समझें और मेरी मदद करें मैं इस वीडियो के नीचे अपनी भाजी के साधी का कार्ड मेरी बाहन का एकाउंट नमर भी दे दूँगा आप लोगों से जो भी बन पड़े भाईयों जो भी बन पड़े जरूरी नहीं है कि आप हजार उपया देंगे पांसो उपया देंगे दस रुपे भी भेजिए पचास रुपे भी भेजिए सो रुपे भी भेजिए पर भेजिए मैं इस वक्त बहुत परेशान हूँ मैं इस वक्त बहुत अखलिपने हूँ प्लीज भाईयों प्लीज मेरी मदद करें धन्यवाद